Good news children from Haryana board once again, paper delay होने जा रहे हैं। तीसरी खुशखबरी है आपके लिए। पहली थी कि आपका सिलेबस रेशनलाइज किया गया था, ठीक है, 70% 30% डिलीट कर दिया गया। और दूसरी खबर आई कि लगभग 50% 80 में से यानी 40 MCQs आ रहे हैं। अच्छी खबरें आ रही हैं आपके लिए, सब अच्छा ही होगा। आगाज़ अच्छा है, अंजाम भी अच्छा होगा, ठीक है। कोरोना के इस समय में हम सब आपके साथ हैं, बोर्ड भी और हम टीचर्स भी। तो अगर आपने अब तक क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन पर मेरे वीडियोस को नहीं देखा है तो आप समझ लें कि आपका बोर्ड ने जो लेटेस्ट डाला है कोरोना को देखते हुए क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन में जो चेंज किए हैं, तो लिखिए question paper design class 12 by Vijay Kumar, तो आपको क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन मिल जाएगा। इसे आपने लिखना है यूट्यूब के सर्च बार पर question paper design class 12 by Vijay Kumar. और भी जो भी राइटिंग स्किल में आप चाहते हैं, एडवर्टीज़मेंट बाय Vijay Kumar या रिपोर्ट राइटिंग बाय Vijay Kumar या notice by Vijay Kumar, letter writing by Vijay Kumar, या कोई आपका लेसन है जो भी है लॉ स्प्रिंग बाय Vijay Kumar, तो आप लिखिए और पब्लिक डोमेन में सब कुछ पड़ा है, अपने आप लीजिए। नहीं तो मुझे बताइए WhatsApp पर, कैसे मेरे ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए WhatsApp पर, 12वीं का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ चले जाइए। इसके अलावा कोई भी आपकी क्वेरी है, डाउट है, मैं लेकर आने वाला हूँ नया वीडियो, इस पर भी क्वेश्चन आंसर आपके बहुत आ रहे हैं। आपके पास भी कोई अगर शंका है, कोई आप समाधान चाहते हैं, क्वेश्चन है, आंसर चाहते हैं, स्टाइल पर, डिज़ाइन पर, क्वेश्चन पेपर पर कैसे अटैम्प्ट करें, प्रिपरेशन पर, सिलेबस पर, हम्म, क्या डिलीट हुए हैं सर, क्या करना है, क्या नहीं करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, सब आपके लिए मैं बताऊंगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, WhatsApp पर भेज दीजिए, मुझे नाम बता देना और अपना डिस्ट्रिक्ट बता देना। रिवीजन शुरू हो रहा है 16 तारीख से, उसको भी ज़रूर ज्वाइन करना, जिसके अंदर मैं आपको सभी lesson, grammar topic, writing skill section एक एक करके प्रैक्टिस करवाऊंगा और हम बड़े अच्छे मार्क्स लेकर कोरोना के इस समय में भी अच्छे मार्क्स से हम पास होंगे। इसके अलावा final exam में आप देख सकते हैं आर्टिकल्स हैं आपके, उस पर वीडियो बनाया है कि कैसे multiple choice आने वाले हैं। मॉडल्स पर बनाया है, बहुत अच्छा वीडियो है, लिखिए मॉडल्स बाय Vijay Kumar, ठीक है। और टेंसेस पर बनाया है लेटेस्ट, पहले वाला भी देखो, ये भी देखो। आज मैं आपके लिए voice लेकर आया हूँ कि voice पर एक्सरसाइज क्या रहने वाली है। पहले इस तरह की होती थी, इस बार कैसे रहने वाली है देखिए। इस बार पहला क्वेश्चन इस तरह का अगर हम कहें MCQ आ रहे हैं सारे, तो देखिए पहला, अमन will eat apples. अब आपने पहले ये पहचानना है कि ये कौन सा टेंस है, फ्यूचर है, विल लगा है या मॉडल ऑक्सिलरी मानना है इसको, इसके आगे आपने बी लगाना है।
ठीक है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना होता है वॉइस में, यस। तो Aman subject, will eat verb और एप्पल्स ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट को आगे ले आइए, देखो आप कहाँ हैं, चारों आगे हैं, ये तो चारों ठीक है। अब देखिए एप्पल्स क्या आएगा, विल या शेल। अब एप्पल्स के आगे वुड और शेल तो नहीं आएगा, यानी ए और बी गलत हो गए। ठीक है, अब रह गया सी और डी। तो विल के साथ जब मॉडल फॉर्म होती है ना ऑक्सिलरी, उसके साथ बी आता है। अब सी में तो हैव लग गया तो वो भी गलत हो गया, तो कौन सा सही रह गया? एप्पल्स will be, verb की थर्ड फॉर्म लगती है, ईटन है, है, डी में ईटन भी है, बाई लगता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट, उसके बाद सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है अमन, तो बिल्कुल ये फिट बैठ रहा है। इस तरह से पहले डी सही आंसर है, apples will be eaten by Aman. Second देखिए, the play was liked by all. तो अब आप इसमें देखिए क्या करेंगे, all liked the play, all play is liked, all liked the play, all likes the play. अब आप देखिए the play was liked by all, ये क्या है? ये पैसिव है, आपने इसको एक्टिव में बदलना है। ये आपको कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर ऐसा सेंटेंस भी दे देगा और आप चक्कर खाएंगे। तो यहाँ पर क्या आएगा, ऑल को आगे ले आइए, चारों में आ गया ऑल। यहाँ पर क्या आएगा, वर्ब लगाइए, लाइक्ड, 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 देखिए कहाँ पर है, तो लाइक्ड कहाँ पर है, सी में है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है ऑल लाइक्ड। तो यहाँ पर क्या आएगी, वर्ब की second form, all liked the play. Second form कहाँ लगी है, सी में लगी है। The play was liked by all. इस तरह से चेंज करने पर आप देख सकते हैं कि जो सिंपल पास्ट होता है उसको हम वॉज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। अब ऊपर वॉज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है तो हमने इसको किस में कन्वर्ट करना था, सिंपल पास्ट में। तो ऑल लाइक्ड द प्ले कहाँ पर है, सी पर है, ए पर नहीं है, बी पर नहीं है, डी पर नहीं है। एस वी ओ का आपने हमेशा ध्यान रखना है। एस वी ओ बोले तो subject, verb, object. I am known to him. अब ये देखिए, I am known to him, he knows me. I am known है ना, तो किस में जाएगा ये, सिंपल प्रेजेंट में जाएगा। He knows me, she is known to नहीं, शी तो आ ही नहीं सकता, पहला तो यूं ही गलत हो गया। He is known to me, no, इसका बनेगा I am known to him, he knows me, S V O. Fourth में देखिए, they look at the map. अब यहाँ पर देखिए नई बात, वर्ब के साथ प्रेपोजिशन लगी है आपको कंफ्यूज करने के लिए। इसको कहते हैं वॉइस में प्रेपोजिशनल सेंटेंस लगा दिया एग्जामिनर ने, बच्चों के मार्क्स काटना चाहता है पर हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें क्या होगा, इसमें प्रेपोजिशन को आपने वर्ब के साथ ही रखना है, पैसिव में भी, जैसे एक्टिव में है वर्ब के साथ है प्रेपोजिशन, पैसिव में भी साथ रखना है। तो आप बनाइए, क्या बना, मैप ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाइए, द मैप चारों में आ गया। अरे बाप रे, चारों ठीक हैं क्या? उसके बाद देखिए आप, they look at the map था, दी मैप इज, इज कहाँ है, सेकंड को छोड़ के तीनों में है, सेकंड ऑप्शन खत्म, बी खत्म। इज वर्ब की third form looked, looked looked, B तो पहले खत्म हो गया, डी भी खत्म, बीइंग आ गया, नो बीइंग नहीं आएगा, तो द मैप इज लुक्ड, अब यहाँ बाई है, प्रेपोजिशन क्या था एट, तो लुक्ड एट कहाँ है, और बाई देम, देम बोले तो दे, देयर, देम में बदलना होता है, हम्म, तो क्या बनेगा, A is the right answer. इस तरह से they look at the map, the map is looked at by them, वे नक्शा देख रहे हैं, नक्शा उनके द्वारा देखा जा रहा है। फिफ्थ में देखिए, please close the door, please को एक बार हटाएं तो कहाँ से शुरू हो रहा है, वर्ब से, इंपेरेटिव है, इंपेरेटिव है तो उसमें क्या होता है, या तो एडवाइस होती है, या ऑर्डर होता है, या रिक्वेस्ट होता है, या फॉरबिडन होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, हम्म, तो यहाँ पर आएगा क्या हो रहा है, प्लीज लगाया है, अब प्लीज को दे दीजिए, प्लीज क्लू है आपके लिए, तो प्लीज आ गया तो रिक्वेस्ट हो गई। यू आर रिक्वेस्टेड किस बात को, टू क्लोज द डोर, कहाँ है, ए में। You are prayed, no pray नहीं कर रहे आप, प्लीज रिक्वेस्ट है, you are needed, let the door be please closed, यहाँ भी गलत है, you are requested to close the door, fifth में डी आएगा, ठीक है। Do not make a noise, हम्म, ये क्या है, ऑर्डर है एक तरह से। इसको दो तरह से हल कर सकते हैं, एक लेट लगा के और एक यू आर ऑर्डर्ड लगा के, क्योंकि इसमें रिक्वेस्ट तो है नहीं। Do not make a noise, let का जो फॉर्मेट रहता है, let plus subject plus be plus verb की थर्ड फॉर्म, तो आप क्या लिखेंगे इसमें, let a noise not be verb की थर्ड फॉर्म मेड। तो कहाँ है let a noise not be made, ये रहा। Let a noise was not made, no, format में रहना है आपने। Let a noise has not been made या you are order to make a noise. यहाँ पर अगर नोट होता तो इस पर भी कन्फ्यूजन हो जाता, एम्बिग्यूटी हो जाती, दो आंसर हो जाते। You are ordered not to make a noise, ये भी ठीक हो जाता, लेकिन यहाँ नोट नहीं लगा है, ये इस कारण गलत हो गया। Let a noise not be made, या तो ये है, लेट वाले से आप इसको सॉल्व कीजिए। ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ, ये भी वही है, ये एक तरह से आपको सजेशन है, एडवाइस है, हम्म, तो you are advised, you are suggested, ये भी लेट से शुरू करते हैं। इसका फॉर्मेट लेट The truth be spoken, इसमें क्या है? ऑलवेज। ऑलवेज किसके साथ जाएगा? ट्रुथ के साथ जाएगा। तो let the truth always be spoken कहाँ है? Let the truth always be spoken first में है, A is the right answer. It is time to ring the bell, इस तरह के आने वाले हैं पेपरों में, तो क्या बनेगा? Passive. It is time for the ring to the bell, ये तो गलत हो गई sense. It is time for the bell to be rung, ये फिट बैठता है। It is time for the rung to be belled, no, to be rung. It is time to the bell ring, no, ये भी गलत है। तो कौन सा फिट बैठ रहा है? B, it is time for the bell to be rung. या नाइन्थ में देखिए, she could do it. She could do it का मतलब it can be done by her, it could be done by her. अगर मॉडल ऑक्सिलरी है तो उसके साथ आपने बी लगाना है। अब कुड के साथ बी देख लो कहाँ है, ए और सी तो उड़ा दो पहले ही, यही नियम को याद करते हुए कि जहाँ कुड आ गया वहाँ उसके साथ बी लगाना है क्योंकि मॉडल ऑक्सिलरी है। तो इट कुड बी, वर्ब की third form, done by, by तो लगता ही लगता है हर, अब वहाँ विद आ गया तो डी की ऑप्शन भी खत्म हो गई, तो क्या रह गई ऑप्शन? बी रह गया। तो it could be done by her. Tenth देखिए, last but not the least, I can lift this box, this box can be lifted by me. ठीक है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाइए, दिस बॉक्स सभी में है। अब आप देखिए मॉडल ऑक्सिलरी आ गई, कैन आ गया, कैन भी देखो अब कहाँ है, कैन भी तो एक में ही है, यहीं से है, इसका हल हो गया। कुड भी नहीं हो सकता, आगे तो है ही नहीं, कैन भी चौथे में है, चौथा राइट है। यही नियम याद रखो आप कि subject plus modal auxiliary plus be, verb की थर्ड फॉर्म, बाई और ऑब्जेक्ट, ये फॉर्मेट आपने ध्यान रखना है। तो ये कहाँ फिट बैठ रहा है ये सब? Subject this box, modal auxiliary can, be can be, lift lifted lifted, by and object me, I my me. तो ये बन गया, डी में फिट बैठ रहा है फॉर्मेट, तो डी लिख दीजिए। So children, it should be enough in this video. In my next video मैं 10 वॉइस पर प्रैक्टिस के सेंटेंस और लेकर आने वाला हूँ। क्लिक कीजिए इस बटन को, वहीं मिलते हैं हम इन MY NEW CLASSROOM.